दोस्तों हम देख रहे हैं इतिहास का क्वेश्चन पेपर, जो पहला प्रश्न है, हिंदू धर्म की एक परंपरा शैव है तो दूसरी कौन सी है? दूसरा प्रश्न है, विजयनगर साम्राज्य का पहला राजवंश क्या कहलाता था? तीसरा है, अशोक के धर्म के दो सिद्धांत कौन से हैं? नेक्स्ट जो है, प्रयोग प्र, प्रशिस्त की रचना किस, प्रयाग प्रशिस्त की रचना किस राजकवि ने की थी? विजयनगर की लोक परंपराओं में दक्कन के सुल्तानों को किस की संज्ञा दी गई थी? उसके बाद जो है, किताब उल हिंद के लेखक का नाम कई बार बताया हुआ यार मैंने आपको। पुर्तगालियों द्वारा गोवा पर विजय किस वर्ष में प्राप्त की गई थी? टोडरमल कौन थे? और हुमायूं नामा के लेखक कौन हैं? मुगल काल में राजस्व वसूल करने की कितनी प्रणालियाँ थी? इसमें से देखो बहुत सारे क्वेश्चन है ना, मैं बताता हूँ आपको एक राज की बात 2024 में आने वाले हैं, ठीक है। और 2022 का सैंपल पेपर पढ़ लेना, 2022 का पढ़ लेना और 2023 का भी मैंने सॉल्व कर रखा है तो उसको भी पढ़ लेना। 2022 और 2023 का सैंपल पेपर पढ़ लेना, 2024 का मैं आपको देने वाला हूँ, तो इन सभी सैंपल पेपर को पढ़ लेना, इसमें से क्वेश्चंस आएंगे, ठीक है। बाकी आपके पास समय जितना रहता है उसके हिसाब से आप अपना काम कीजिए। यहाँ पर नेक्स्ट है, मुगल काल में राजस्व वसूल करने की कितनी प्रणालियाँ थी? भारतीय पुरातत्व का जनक किसे कहा जाता है और महाभारत के लेखक कौन थे? तो जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पे थोड़ा सा मिटा हुआ है, यहाँ पे पेज मुड़ गया था इसलिए शायद ये पेपर सही नहीं आया। हड़प्पा लिपि के बारे में आप क्या जानते हैं? विजयनगर राज्य की दो जल संबंधी संरचनाओं के नाम बताने हैं। हीनयान और महायान बौद्ध संप्रदायों में क्या अंतर था ये आपको बताना है। उसके बाद देखिए सत्रह नंबर क्वेश्चन कहाँ से कहाँ घुस गया है। बहुपत्नी और बहुपति प्रथा से आप क्या समझते हैं? नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, भारत का अंतिम सम्राट कौन था? भारत छोड़ते समय अंग्रेजों के ने शांति बनाए रखने के लिए क्या किया था ये आपको बताना है। इसके बाद जो अगले क्वेश्चन से आप देख सकते हैं, न्याय की जंजीर किस बादशाह द्वारा लगाई गई और क्यों लगाई गई थी? मनुस्मृति के अनुसार सीमा संबंधी विवादों के समाधान के लिए राजा को क्या सलाह दी गई थी ये आपको बताना है। और नवाब सिराज उद्दौला द्वारा कलकत्ता नगर पर हमला करने के प्रमुख कारण क्या थे? स्थायी बंदोबस्त के बारे में आप क्या जानते हैं? कबीर, नानक देव और मीराबाई इक्कीसवीं सदी में भी उतने ही महत्वपूर्ण हैं जितना उनके जीवन में संक्षिप्त आपको बताना है कि वो अपने जीवन में जितना महत्वपूर्ण थे उतना वो इक्कीसवीं सदी में भी है। और साथ ही साथ कैबिनेट मिशन के प्रमुख सुझाव क्या है वो बता देना है। नेक्स्ट जो आपका द खंड है, इसमें आपसे पूछा गया वर्नियर के अनुसार समकालीन भारतीय समाज का जो चित्र उभरता है उसका वर्णन आपको करना है। इसके बाद में क्या समकालीन शहरी केंद्रों में जीवन शैली की सही की सही जानकारी प्राप्त करने में इब्न बतूता का वृत्तांत सहायक है, अगर है तो क्यों, कारण देना है आपको। और जैन धर्म की महत्वपूर्ण शिक्षाएं क्या थी एवं अहिंसा के सिद्धांतों की संक्षिप्त व्याख्या कर देनी है। स्तूप क्यों और कैसे बनाए जाते हैं, ये हमेशा क्वेश्चन पूछता है, ध्यान रखना है स्तूप वाला। तो महात्मा गांधी ने खुद को आम लोगों जैसा दिखाने के लिए क्या क्या किया, क्या आप उसके द्वारा किए गए या उसके द्वारा यानी कि उनके द्वारा किए गए कार्यों से सहमत हैं, कारण सहित आपको व्याख्या कर देनी है। अथवा मैं असहयोग आंदोलन एक तरह का प्रतिरोध था कैसे ही आपको बताना है। असहयोग का पूछ महात्मा गांधी आंदोलन तो आएगा ही आएगा। भारत के मानचित्र में आपको बताना है ऐतिहासिक स्थल जो जो दे रखे हैं यहाँ पे साबरमती है, झांसी है, अमृतसर है, चंपारण है और पांजी पांडिचेरी है। देखिए इसमें साबरमती, अमृतसर, चंपारण, झांसी, पांडिचेरी, ये चारों पांचों चीज़ें जो है ना आपने दसवीं में भी पढ़ रखे हैं, तो आसानी से आप कर सकते हो। मॉडल पेपर पढ़ना नहीं भूलना है आपको, ये ध्यान रखना है। अगर आप कुछ भी मिस्टेक करते हो तो आने वाले टाइम में आपका रिजल्ट में ही इम्पैक्ट पड़ेगा, आपके ऊपर नहीं, आपका रिजल्ट ही ख़राब हो सकता है। तो रिजल्ट को बेहतरीन बनाने के लिए आपको पढ़ना पड़ेगा, क्योंकि ये दिसंबर ख़त्म होने वाला है, जनवरी का समय बचा हुआ है, फरवरी में आपके एग्ज़ाम शुरू होने वाले हैं। इस बार पहली बार फरवरी में आपके एग्ज़ाम शुरू हो जाएंगे, पंद्रह के आसपास की डेट जो है संभावित बताई जा रही है। अब देखते हैं कि आपकी पंद्रह तारीख से एग्ज़ाम जो है शुरू हो जाते हैं या उससे पहले हो जाते हैं या उसके बाद में होते हैं, तो आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है। तो इस तरह का प्रश्न पत्र है आपका, इसको तैयार करिए, बेहतरीन तरीके से आप पढ़ते रहिए। आशा करता हूँ इस वीडियो को देख करके आपने कुछ ना कुछ बेहतरीन सीखा होगा। Thank you very much, have a good day.